हेलो मैं केस्टिंग हलो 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 यूटूब डिससे जूब यूटामुजराल चैनल साइगर बाबा अगर आइसा कोई एप या प्लेटफोर्म हो जो किए आपकी कंडिसंस पर ओप्रेट हो जैसे कि आपने कोई यूटूब पर वीडियो अपलोड किया है तो वहाए अपलो जैसे कि आपने सी प्रोग्रामिंग पढ़ा होगा कंडिसंस से मुसी तरह से तो अगर ऐसा कोई प्लेटफॉर्म होगा तो आप उससे अपने प्रोमोशन की टाइम को बचा सकते हैं तो आज इसी की रेगॉर्डिंग आज हमारा ये वीडियो है जिसमें मैं आपको ऐसे प्ले प्लेटफॉर्म को नेम है IFTTT सिंप्लि आपको अपने ब्राउजर पर टाइप करना है IFTTT और यहां से आपको साइट को ओपन करना है IFTTT.com कुछ इस तरह से आपको इस प्लेटफॉर्म का इंटरफीस मिलता है जिसमें सबसे पहले आपको एक अकांट क्रियेट करना होता है so account को create करने के लिए सबसे पहले आपको sign up बटन पर click करना है अब इस platform पर join होने के लिए आपके पास दो option होते हैं so यहाँ पर मैं Facebook को use कर रहा हूँ join करने के लिए site को login होने के बाद आपको कुछ इस तरह से platform का interface मिलता है जिसमें आपको कुछ selected applets मिलते हैं अब यहाँ से आपको अपनी requirement के उसार applets को सर्च करना है so simply आप सर्च बटन पर click करें और यहाँ से आपको particular platform को सर्च करना है जैसे कि यहाँ पर मैं type कर रहा हूँ YouTube simply आप इसे scroll करें अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको particular platforms related बहुत सारे applets सो हो रहे हैं जैसे कि automatically tune the video you CRA or video to blogger CRA or video to wordpress CRA or video to facebook post इस तरह से आपको बहुत सारे applets मिलते हैं जिसमें से आपको अपनी condition और requirement के उन्सार applets को find करना है क्योंकि आप इन्हें applets को use कर अपने promotion में लगने वाले time को बचा सकते हैं और YouTube के अलावब भी यहाँ पर बहुत सारे platforms हैं simply आप search button पर click करें यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको बहुत सारे multiple platforms हो रहे हैं जैसे कि Google Drive, Evernote, Instagram, Twitter, Skype और भी बहुत कुछ आप particular platform को भी search कर सकते हैं जैसे कि यहाँ पर मैं type around Facebook page अब यहाँ पर भी आपको Facebook से related multiple applets मिलते हैं जैसे कि share your blog post to Facebook page automatically share your new video to Facebook page automatically share your Facebook page to new WordPress post और भी बहुत कुछ for example जैसे मैं इस task को complete करना चाहता हूँ जैसे ही मैं अपने blog पर कोई post publish करूँ वो है मेरे Facebook page पर publish हो so यहाँ से मैं इस applet को select कर रहा हूँ share your blog post to Facebook page अब select turn के बाद आपको इस applet को on करना होता है simply आप turn on button पर click करें अब जैसे ही आप turn on करते हैं कुछ इस तरह से आपके सामने एक permission का page आता है जिसमें आपसे blog और Facebook page की permission मांगी जाती है so simply आपको इन दोनों platform से इस platform को permission देनी है simply आप blogger पर click करें सामने एक page open होगा जिसमें से आपको connect button पर click करना है और यहां से आपको Google account के दोरा इस platform को permission देनी है same यही task आपको Facebook पर करना है जैसे ही आप दौनों platform से permission को देते हैं आपके सामने next page open होता है configure simply आप इसे scroll करें so यहां पर आप देख सकते हैं कि आपके सामने दो option आ रहे है link URL और message यहां पर आप देख सकते हैं link URL में automatically post URL का code दिया हुआ है अलब जो भी आप post blog पर share करेंगे वही same post आपके facebook page पर share होगी same इसी तरह से message simply आप save button पर click करें और यहां से हमारा applet activate हो चुका है अब हम चलते हैं अपने blogger पर और एक new post को publish करते हैं so यहां पर आप देख सकते हैं यह रहा मेरा blogger का dashboard simply new post post title this is cyber or youtube channel publish so यहां से finally हमारी post publish हो चुकी है अब हम चलते हैं अपने facebook page पर और इस post को चेक करते हैं so friend यहां पर आप देख सकते हैं published by iftt और आप देख सकते हैं same blog की post मेरे facebook page पर publish हो चुकी है so इसी तरह से यहां पर आपको multiple updates मिलते हैं आप सिंपली discover बटन पर क्लिक करें अब यहां पर आप देख सकते हैं कि आपको हजारो एपलेट्स मिलते हैं जिसे आप अपनी requirement के उन्सार यूज कर सकते हैं website के सांसनात आप इसकी application को भी डाउनलोड कर सकते हैं so viewers इस वीडियो में सिर्फ इतना ही यदि आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई तो please like करें, share करें और comment करें thank you for watching my video